नमस्कार विवर्स मैं हूँ अमीश देवगन और मेरे साथ इस चुनावी सीजन का सबसे बड़ा जिसे कहते हैं सबसे बड़े मेहमान है यानि एक मेगा एस्क्लूसिफ इंटिव्यू देने के लिए हमारे साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से में मौजूद हैं मोदी ज चौथे चरण की वोटिंग जारी है तीन चरण संपूर्ण हो चुके हैं यह चुनाव आपको कहां जाता हुआ देख रहा है खास्तों और पर तेल्गू स्रेट्स में भी वोटिंग है कि पहले तीन चरण के जो चुनाव हुए है कि उससे मैं साब देख रहा हूं कि कॉंग्रेस पार्टी कहो या उसके साथी कहो सबके सब एक प्रकार से दिशाहिन नजर आते हैं अब देखिए आपको कहीं पर भी इंडी अलाइंस नजर नहीं आएगा वो नेता नहीं तहीं कर पा रहे हैं वो एजेंडा तहीं नहीं कर पा रहे हैं उनको लगता है कि मोदी का घोर विरोध मोदी को गाली गलोच उसी से उनका काम चल जाएगा और वो उसी के अधार पर चुनाव जीतना चाहते हैं देश इतना बड़ा देश आज खास करके जुन्नाव जवान मद्दाता है वो यह हम्मेशना सोचता है कि आखिर कर इतने बड़ा देश इतनी वीवी देता है ऐसा कौन नेता है जो इसको समाल पाएगा नाम बताओ इंडी एलाइंस के लोग नाम नहीं बता पा रहे हैं और वो कहते हैं बाद में फिर इतना भी कहते हैं कि मैंने कहीं अगबार में पड़ा वह ऐसी फॉर्मिला ला रहे हैं जिस फॉर्मिला में पांट साल में पाँच प्रधान म्तری हर वर्ष एक प्रधान म्तifice अगर हर वर्ष को फैल में लाइंगे जिक ता आप मुझे बताईये की कि डेशक यह होगा अब को गाउं के ओनोग में बढ़िए मजे दारं कथा सुनाते हैं कि एक बार 10 की साने पाणी के बिना क्या होगा तो मिलकर को पाणी जांच करने वाले लोग तो उनको बुलाया पानी तो निकल सकता अगर 100 मिटर तो पानी अपनी ये पाणी मिलेगा तो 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 पिर दस मिटर मेरे अहां तो गड़ा करो दूसरे ने कहां 10 मिटर में यहां करो पिसने दसों ने कहां 10-10 मिटर कर लो 100 मिटर हो जाएगा पानी निकलेगा तो पांच साल में पांच प्रधानमंत्री इतने बड़े देश को वो समझ भी नहीं पाएंगे अब नहीं कर रहे हैं मैं कल भी बोला हूं जी अब ठीक है कि उनकी चिंटा यह है कि कोंग्रेस का एजेंडा क्या है और सभी राज्यों के भ्रमन से मैं देख रहा हूं कि ये आंधी है आंधी बड़ी और चार सो पार बहुत आराम से देश की जनता करने वाली है विपक्स 19 से 24 में विपक्स के नाते भी विफल गया है जो लोग विपक्स के नाते भी 20 पल गए हो उनको इतना बड़े देश का कारवार कौन देगा लेकिन एक सवाल मन में आता है कि बीजेपी ने 2019 के अंदर 303 सीटे अपने दम पर पाई हिंदी भाशी राजियों में एक त भारती जर्णतापाटी यह जो आप इतनी पूरानी सोच के साथ बैठे हुए हो गोवा कई हिन्दी भाशी है क्या गुजरात हिंदी भाशत है क्या महराष्ट्र हिंदी भाश्यियों क्या महारास्ट्र हिंदी भाश Mensch pandemic िदूढंगाल करनाटर का हिंदी भाश दीने अराउ भारतिय जनता पार्टी हैट्रिक करेगी करेगी और करेगी और यह यह मोदी कहता है इसलिए कर लिया है इसलिए लिए चार सो पार होना है और भारतिय जनता पार्टी भी अपने सारे रेकॉर्ड तोड़ेगी और की अपने सारे रेकॉर्ड तोड़ेगी ते अंध्रा में ऐसे चुनावं में साउथ सबसे बड़ा सर्प्राइज देगा केरल तमिलाडू पुडिचेरी करनाटगा आंधर तेलंगडा विपक्ष को भी साउथ से उमीद है बहुत द्यागा और बहुत बड़ी सिध्वी भारती जैनता पार्टी और एंडिये के पक्ष में रहेगी जिए बिलकुर साफ न मानता हूं कि तेलंगडा क्लिन स्विप करेगा जिन राज्यों में राज्यों के चुनाव है वहां भी जहां भारती जनता पार्टी है वो रीपीट करेगी जहां एंडिये है वो नई सरकार बनेगे और इसलिए इन सभी राज्यों में सरकार बनना तय है आंद्र तिलंगना में भी क्लीन स्विफ होने वाजा है एक मैं पूरदेश घुम रहा हूं चुनाव के लिए एक चीज मैंने देखी इस चुनाव में नरेटिव बार-बार बदले पहले नरेटिव आया रिजरवेशन का फिर आया नरेटिव की बीज़ेप है फिर से एक बार मोधी सरकार चुनाव का नरेटिव एक ही है अपकी बार 400 नरेटिव वही है लेकिन जो लोग हताश है निराश है जो मुद्दों की तनाश में है जी उनके लिए बार-बार वो खोज रहें कैसे ठीके कैसे लोगों के बीच में रहें इसलिए उनको यह खेल करना पड़ रहा है लेकिन वो नीचे तक लोगों को बात पहुंचा नहीं पा रहे हैं लेकिन उत्तर से दक्षन तक पूरफ से पश्चन तब एक नेरेटिव है मोदी जी और यह हमारा एनलेसिस है वो है नरेंद मोदी मोदी एक नेरेटिव है इस पर आप क्या करते हैं आप पर बहुत बड़ा एक प्रेशर है कि आप अपनी तीसरी टर्म में वापस आएं मेरे पर कोई प्रेशर नहीं है जी देश की जनता का प्यार यही मेरी बहुत बड़ी शक्ति है जी देश की जनता के आशिरवात यही बह आप बनते ही बनते देसे केरल में जाकर लेक्टून का सबसे बड़ा साती चीजी केरल में जाकर के उन्होंने उन पर चुड़ा भोग दिया खुद चुनाव लड़ गए और मैंने पूरे चुनाव में सबसे तीखी आलोचना सबसे थी भासा अगर सब्सक्राइब है कॉंग्रेस के विश्वस्त सलहकार का जो कॉंग्रेस के 30 साल तक और टॉप परिवार के सलहकार रहे हैं उन्होंने कहा है कि यह तय है और उन्होंने निर्णे करके लिया है कि हम राम लगा को फिर से एक बार टैंट में बेज के ही रहेंगे सुपर कमिशन बनाने की बाद राम लगा को फिर से टैंट में बेज करके ही रहेंगे यह उनके सलहकार ने कहा है यह कॉंग्रेस वारों ने निर्णे किया है और देश को पुरा भरोसा है कि इस प्रकार की करने की इनकी आदत है गोट बेंग की राजलिते के लिए कुछ भी कर कि रहा है लालू जीने मुस्लिम आरक्षन की बात कैई है उन्होंने बुला कि मुस्रिम का डरक्षन होना चाहिए क्या देखतें आब उन्होंने आर अरफचन होना चाहिए और शम्मैस कन खर surprोरा प्रकार कैनपना हैं के भी विचार बहुत फश्ट रहें कि धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं होना चाहिए पंडित नहरू भी इसी विचार के थे लेकिन उसके बावजुद भी राजनीती और सत्ता की भूख ने इनको इतना नीचे गिरा दिया है कि वो देश को फिर से एक बाद धर्म के आध प्रटी उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था नहीं हुआ था वो पूछ रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसको देश की सेना के प्रति नफ्रत का भाव पड़ा हुआ है और इसलिए देश के सेना नायक को उन्होंने एक बार गली का गुंडा कहा पाकिस्तान भी सर्जिकल स्ट्राइक नहीं हुए ऐसा कहता नहीं है पाकिस्तान भी नहीं कियाता है लेकिन लेकिन पाकिस्तान में सदन में उनके नेताओं ने भाशन किया है जिए जिस पकार से शर्ज कर स्टाइड करके जाते हैं, एर स्टाइड करके जाते हैं, और हम हाथ से हाथ जोड़ करके बैठा गरते हैं, यह उनके भाशन है वहाँ के, अगर हमारी बात नहीं माननी है, हमारी देश के सेना की बात नहीं माननी है, तो वो अपने मित्र पाकिस् प्रवाटर केक नेता ने एक और पक्षी नेता ने आपको तुगलक का फिर उसके बाद ताना शाह का के आपको बुरा लगता है यू आपको गुस्सा आता है इस पर देखिए हम तो कामदार है बेनामदार है और हम कामदार लोग जरम से गालिया सुन-सुन करके बड़े लोग मुझे कभी कुछते मोदी जी आपके इतनी बड़ी एनर्जी का रहश्य क्या है तो मैं कभी मजाग पर कहता हूँ कि मैं डेली दो किलो गाली खाता हूं और उसी से मुझे उर्जया मिलती है देकि मेरी एक बहुत पुरानी कवीता है मुझे वियाद तो नहीं है लेक मैं कहता हूं कि जितनी घंड उचालेंगे जितना कीचर उचालेंगे कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा चलिए बहुत बहुत धन्यवाद जी एक सवाल आखरी है कि माताओ भेनों का आप से विश्येश लगा गया कल हम बंगाल का वीडियो देख रहे थे उस बंगाल के वीड जो है इसको परधान मंत्री जी आप किस तरह से देखते हैं तो कि यह बहुत बड़ा इमोश्य करने के लिए मेरी मात्रु शक्ति को एमपावर करना चाहिए नारी शक्ति को बढ़ावर देना चाहिए तो मैं बड़ी सद्धा से एक पूजा भाव से काम कर रहा हूं कृपा करके इसको राजनिति के तरावसी जमत थो लिए और मैं चाहता हूं मैं वैसा ही उड़े बक्ति भाव से देश की मातां की सेवा करूं इस देनों की बहनों क सवा करो तो इस देश की बेटियों की सवा करूं यूथ वोटर को फर्स्ट वोटर है उसको आपका मेसेज क्या होगा पधान मंत्री मोदी कि मेरा उनके लिए कोई मैसेज नहीं है मुझे तो देश की युवां का मैसेज चाहिए मैं देश की युवां की इच्छा कांख्षा के अनुसार चलना चाहता हूं हमने अभी जो पेंटी फोटी सेवन का विएन बनाया करी 35 लाख नव जवानों से मैंने फिड़ बैक लिया ह है और मैं अभी 100 दिन का कारकम बनाया है मैं अभी सोच रहा हूं कि मैं 125 दिन का बनाओं और मैं 25 दिन जो है उसके लिए देश के युवां को पूछने वाला हूं यह 25 दिन के लिए उनके क्या सुझाव है कौन से काम मैं पहले करूं तो मैं इस प्रगारते देश के युवा बैट प्रेंट फॉरेवर मतलब के अब कोई खास दोस्त है जिसके साथ दिल की बात करते हैं ऐसा है मैं देश के 140 कुरोर देशवास्यों से दिल की ही बात करता हूं जी था कि मैं तो जीता हूं दिल के संबंदों से बहुत भागत धन्यवाद प्रधानमत्री तिया आपने हमें समय दिया पर आप सौस से जाधा रेली और रोडशो कर चुके हैं इतनी उर्जा आप कहां से लेकर आते हैं धन्यवाद जी तहने बाद प्रधानमति मोची